हेलो गाइज़, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो के अंदर। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास इलेवेंथ विषय गणित टॉपिक आपके पार्ट फ़र्स्ट एंड सेकंड अध्याय नंबर पाँच समिश्र संख्या एवं द्विघात समीकरण की जो वर्कशीट आई है उस वर्कशीट को बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हम एक एक क्वेश्चन के आंसर को आपको समझाएँगे कि इस क्वेश्चन का आंसर ये क्यों आया। तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है कि यदि Z one is equal to four plus five iota तथा Z two is equal to two minus three iota हो तो Z one plus Z two व Z one into Z two ज्ञात कीजिए। तो चलिए अब देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। जेड वन और जेड टू इसका आपको जोड़ व गुणा करना था। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आपको किस तरह से जोड़ करना है। तो आपको जोड़ करने के लिए एक सूत्र याद रखना है, A plus C plus iota कोष्टक बी प्लस डी। अगर आपको ये सूत्र याद नहीं होता है तो कोई टेंशन नहीं लेनी है आपको। यहाँ पर आपको जेड वन देखना है, फिर जेड टू देखना है, और जो जेड वन और जेड टू में जो संख्या होती है उसको जोड़ लेना है। जैसे कि फोर और दो इनको जोड़ देंगे छः, और पाँच आयोटा और ये तीन आयोटा को जोड़ लेंगे। यहाँ पर माइनस का तीन आयोटा तो पाँच में से तीन आयोटा, पाँच आयोटा में से तीन आयोटा चला गया तो कितना बचेगा, दो। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारी संख्याएँ होती है उसको जोड़ लीजिए और जो आयोटा होते हैं उसको आप जोड़ सकते हैं। तो ये तो मसला हो गया Z one plus Z two का। अब हम देखते हैं कि आपको क्या करना है। आगे आपको पूछ रखा है Z one into Z two, मतलब फोर प्लस फाइव आयोटा के आपको टू माइनस थ्री आयोटा से गुणा करनी है। ये गुणा भी बहुत सिंपल है, जैसे आप दूसरी संख्याओं का गुणा करते हैं उस तरीके से आपको इसका भी गुणा करना है। कैसे करना है, सबसे पहले आप चार को इससे गुणा करेंगे दो से, तो चार दूनी आठ, फिर चार को माइनस तीन आयोटा से तो माइनस का बारह आयोटा। अब हम पाँच आयोटा को दो से कर लेते हैं तो दस आयोटा, और पाँच आयोटा को माइनस के तीन आयोटा से कर लेते हैं तो माइनस का पंद्रह आयोटा स्क्वायर। तो आठ माइनस बारह आयोटा और दस, दस और माइनस दो, तो दस और माइनस दो तो कितने बचेंगे, माइनस का दो आयोटा और ये माइनस का पंद्रह आयोटा स्क्वायर। तो आठ माइनस दो आयोटा, और जो आयोटा स्क्वायर होता है, आयोटा स्क्वायर का मान माइनस का एक होता है, तो माइनस का एक और माइनस का तो प्लस के पंद्रह, तो आठ और पंद्रह को आप जोड़ लीजिए तेईस, और ये माइनस का दो आयोटा। तो ये बहुत ही सिंपल है, जैसे आप गुणा करते हो उसी तरीके से आपको करना था।
तो ये हो गया आपके क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट। अब हम देखते हैं question number second. Question number second है, आयोटा की लगातार चार पूर्णांक घातों का योगफल कितना होता है। आपको बताना है कि जो आयोटा होता है उसकी लगातार चार घातों का योगफल कितना होगा। तो इसके लिए भी हम यहाँ पर कर सकते हैं, जो आयोटा की पावर शून्य होती है उसका मान आपके एक होता है, और आयोटा की पावर जब एक होती है तो उसका मान आपके आयोटा होता है, और जब आयोटा स्क्वायर होता है तब उसका मान माइनस का एक होता है, और जो आयोटा क्यूब होता है तब उसका मान माइनस का आयोटा होता है। अब आप देखिए कि आयोटा क्यूब का मान कैसे निकालना है। तो आयोटा क्यूब का मान आप आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा से निकाल सकते हैं। आयोटा स्क्वायर माइनस का वन, माइनस का वन की आयोटा से गुणा कर लो तो ये हमारे माइनस का आयोटा यहाँ पर ये आ चुका है। अब हमें क्या करना है, इन सब का योग करना है। तो ये पर माइनस का आयोटा से प्लस का आयोटा कैंसिल और प्लस के वन से माइनस का वन कैंसिल, तो क्या निष्कर्ष निकला, शून्य। मतलब आयोटा की लगातार चार पूर्णांक घातों का योगफल कितना होता है, शून्य। ये सिंपल सा क्वेश्चन था। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन क्या बोल रहा है, आयोटा की पावर 2021 का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आपको जब भी आयोटा की पावर में आपको मान ज्ञात करना हो, आपको क्या करना है, उसमें चार का भाग देना है। जैसे हम 2021 में चार का भाग देते हैं तो चारू पंजे बीस, फिर उतारा दो भाग नहीं जाता तो शून्य, और फिर कितने हो गए इक्कीस, तो चारू पंजे बीस। तो अब कितना बच रहा है हमारे प्लस में एक। जितना भी हमें बचता है वो ध्यान रखना है। जो भी संख्या होगी उसमें आप क्या करोगे, सबसे पहले चार का भाग दोगे और जितना बचेगा, कितना बच रहा है हमारे एक, तो आपको ध्यान रखना है जब भी आयोटा की पावर फोर के प्लस वन के रूप में होती है तब उसका मान कितना होगा, आयोटा। ये आपको ध्यान रखना है और इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, z is equal to three plus five iota का योज्य व गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। इसके अंदर आपको योज्य व गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करना है। हमें यहाँ पर जेड क्या दे रखा है, थ्री प्लस फाइव आयोटा। तो ये जेड यूनिवर्स कैसे बनेगा, जब हमारे जेड अपॉन में होगा तो वन अपॉन जेड। अब हम क्या करेंगे, वन अपॉन के अंदर ये जो संख्या है उसको लिख लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, जो हर होता है उसके अंदर हमें आयोटा नहीं चाहिए, तो हम जैसे परिमेयकरण करते हैं उसी तरीके से करेंगे। तो थ्री प्लस फाइव आयोटा को थ्री माइनस फाइव आयोटा से गुणा व भाग कर देंगे। तो थ्री माइनस फाइव आयोटा की एक से गुणा करेंगे तो थ्री माइनस फाइव आयोटा और थ्री प्लस फाइव आयोटा और थ्री माइनस फाइव आयोटा की आपको गुणा करनी है। ये गुणा किस तरीके से बनेगी, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो क्या माना जाएगा, A square minus B square. A square मतलब तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर हमारे नौ, ये प्लस माइनस माइनस तो ये माइनस पाँच आयोटा की गुणा पाँच आयोटा से तो आयोटा स्क्वायर। आगे बढ़े, थ्री प्लस फाइव आयोटा और आयोटा स्क्वायर का मान कितना होता है? माइनस का एक, माइनस का एक और माइनस का पच्चीस, तो माइनस माइनस प्लस का पच्चीस, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा three minus five iota upon चौंतीस।
तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर फोर करना था, कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ परिमेयकरण करके इसका आंसर निकाल देना है। तो यहाँ तक हमने कर लिया था three minus five iota upon चौंतीस। अब हम इसे ए प्लस आयोटा बी के रूप में लिखेंगे तो तीन अपॉन चौंतीस और माइनस का फाइव अपॉन चौंतीस आयोटा आपको इस तरीके से लिख देने का है। तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही है कि इसका आंसर ये कुछ तरीके से है। अब हम देखते हैं question number five. Question number five क्या है? आयोटा की पावर तीन प्लस आयोटा की पावर माइनस फाइव का मान ज्ञात कीजिए। अभी हमने ज्ञात किया था आयोटा की पावर जब थ्री होती है तब उसका मान माइनस का आयोटा होता है, ये हमने ज्ञात किया था। और आयोटा की पावर माइनस फाइव, इसका मतलब ये है कि वन अपॉन आयोटा की पावर फाइव, तभी तो ये ऊपर गया तब माइनस हुआ ना। तो इस तरीके से फिर मैंने आपको क्या बताया, जब भी आप आयोटा की पावर को निकालो तो आपको उसके फोर से डिवाइड करना है। जब हम पाँच को चार से डिवाइड करेंगे एक बार चला जाएगा और एक बच जाएगा, तो हमें शेषफल पर देखना है, शेषफल कितना है एक। जब भी आपको एक मिले तब आपको उसका मान आयोटा मान लेना है। तो यहाँ पर हमारा माइनस का iota plus one upon iota, तो माइनस का आयोटा वन अपॉन आयोटा, इसको हम ऊपर भेजेंगे तो माइनस का आयोटा और माइनस का आयोटा और माइनस का आयोटा को हम जोड़ देंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, माइनस का टू आयोटा। तो इस तरीके से आपको इन पांचों क्वेश्चन के आंसर करने थे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको आगे आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।